विषय hindi, कक्षा तीसरी। नमस्कार विद्यार्थियों, मैं pinki mallah आज आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से ओ की मात्रा तथा ओ की मात्रा वाले शब्द सिखाऊंगी। तो बच्चों आओ शुरू करें। तो बच्चों, जैसे कि हम अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, आई की मात्रा तथा उनके शब्द पढ़ चुके हैं। अब है पारी ओ की। तो बच्चों आज का हमारा पाठ है o ki matra aur shabda. तो बच्चों, o ki matra हमेशा वर्णों के पीछे लगाया जाता है और बच्चों o ki matra का साउंड होता है ओ, यानी कि बच्चों हमें अपने होंठ यानी कि लिप्स को गोल करके फिर बोलना होता है, जैसे कि ओ। तो बच्चों अब आओ देखते हैं o ki matra और o ki matra का चिन्ह। तो बच्चों ये है o ki matra और ये आपके सामने आ रहा है o ki matra का चिन्ह। तो बच्चों o ki matra के चिन्ह को ध्यान से देखिए, आपको क्या दिख रहा है? हाँ, एक स्टैंडिंग लाइन और उस स्टैंडिंग लाइन के ऊपर एक पाई यानी कि फ्लैक्स। तो बच्चों जब हम o ki matra किसी वर्ण पे लगाते हैं तो इस चिन्ह का उपयोग हम उसके पीछे करते हैं, यानी उस वर्ण के पीछे o ki matra लगाते हैं। तो बच्चों आइए अब क से लेके ज्ञ तक के वर्णों पे o ki matra लगा के उसे कैसे पढ़ा जाए ये देखते हैं। तो बच्चों चलो आओ देखते हैं क पे o ki matra लगा के। तो बच्चों क प्लस ओ की मात्रा इज इक्वल टू को, ठीक है। अब दूसरा ख पे, ख प्लस ओ की मात्रा यानी कि खो। अब ग पे, ग प्लस ओ की मात्रा गो। अब घ पे, घ प्लस ओ की मात्रा घो। अब बच्चों च पे ओ की मात्रा लगा के देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। च प्लस ओ की मात्रा चो, छ प्लस ओ की मात्रा छो, ज प्लस ओ की मात्रा जो, झ प्लस ओ की मात्रा झो। अब बच्चों ट, ट प्लस ओ की मात्रा टो, ठ प्लस ओ की मात्रा ठो, ड प्लस ओ की मात्रा डो, ढ प्लस ओ की मात्रा ढो, ण प्लस ओ की मात्रा णो।
अब बच्चों त प्लस ओ की मात्रा तो, थ प्लस ओ की मात्रा थो, द प्लस ओ की मात्रा दो, ध प्लस ओ की मात्रा धो और न प्लस ओ की मात्रा नो। अब बच्चों प, प प्लस ओ की मात्रा पो, फ प्लस ओ की मात्रा फो, ब प्लस ओ की मात्रा बो, भ प्लस ओ की मात्रा भो, म प्लस ओ की मात्रा मो। अब बच्चों य, तो बच्चों य प्लस ओ की मात्रा यो, र प्लस ओ की मात्रा रो, ल प्लस ओ की मात्रा लो, व प्लस ओ की मात्रा वो और श प्लस ओ की मात्रा शो। अब बच्चों श, श प्लस ओ की मात्रा शो, स, स प्लस ओ की मात्रा सो, ह, ह प्लस ओ की मात्रा हो, क्ष, क्ष प्लस ओ की मात्रा क्षो, त्र, त्र प्लस ओ की मात्रा त्रो, ज्ञ, ज्ञ प्लस ओ की मात्रा ज्ञो। तो बच्चों अब है बारी ओ की मात्रा वाले शब्दों की। तो बच्चों आओ देखते हैं ओ की मात्रा वर्णों पे लगा के उनसे कैसे शब्द बनाए जाते हैं और उन्हें कैसे पढ़े जाते हैं। तो बच्चों आओ शुरू करें। तो बच्चों म प्लस ओ की मात्रा यानी कि मो प्लस र, अब इन दोनों को मिला के क्या होगा? मोर। वेरी गुड। अब बच्चों दूसरा स प्लस ओ की मात्रा यानी कि सो प्लस न प्लस आ की मात्रा यानी कि ना। तो बच्चों अब इन सबको मिला के क्या होगा? सोना यानी कि गोल्ड। अब बच्चों क प्लस ओ की मात्रा यानी कि को प्लस ट, तो बच्चों अब इन सबको मिला के क्या होगा? कोट। वेरी गुड। अब दूसरा ढ प्लस ओ की मात्रा यानी कि ढो प्लस ल, अब बच्चों इन सबको मिला के क्या होगा? वेरी गुड, ढोल। ठीक।
अब बच्चों र प्लस ओ की मात्रा यानी कि रो प्लस ट प्लस बड़ी ई की मात्रा यानी कि टी। तो बच्चों अब इन सबको मिला के क्या होगा? यस, वेरी गुड, रोटी। अब दूसरा ढ प्लस ओ की मात्रा यानी कि ढो प्लस स प्लस आ की मात्रा। तो बच्चों अब इन सबको मिला के क्या होगा? यस, वेरी गुड, डोसा। अब बच्चों ट प्लस ओ की मात्रा यानी कि टो प्लस क प्लस र प्लस बड़ी ई की मात्रा यानी कि री। तो बच्चों अब इन सबको मिला के क्या होगा? यस, वेरी गुड, टोकरी, है ना। अब बच्चों ज प्लस ओ की मात्रा यानी कि जो प्लस क प्लस र। अब बच्चों आप बताइए अब इन सबको मिला के क्या होगा? कौन सा शब्द बनेगा? यस, वेरी गुड, जोकर। अब बच्चों ल प्लस ओ की मात्रा प्लस म प्लस ड़ प्लस बड़ी ई की मात्रा। तो बच्चों आओ अब इन सबको मिला के पढ़ते हैं। तो बच्चों ल पे ओ की मात्रा यानी कि लो प्लस म यानी कि लो म, ड़ प्लस बड़ी ई की मात्रा यानी कि लोमड़ी। ओके, लोमड़ी, लोमड़ी माने फॉक्स। तो बच्चों अब स प्लस म प्लस ओ की मात्रा यानी कि मो प्लस स प्लस आ की मात्रा यानी कि सा। तो बच्चों आप बताओ इन सबको मिला के कौन सा शब्द बनेगा? यस, वेरी गुड, समोसा, है ना। तो बच्चों अब अ प्लस ख प्लस र प्लस ओ की मात्रा यानी कि रो प्लस ट। तो बच्चों अब इन सबको मिला के कौन सा शब्द बनेगा? आओ देखते हैं। अ ख रो ट यानी कि बच्चों अखरोट। अब बच्चों ख प्लस र प्लस ग प्लस ओ की मात्रा यानी कि गो प्लस श। तो बच्चों आइए अब इन सबको मिला के देखते हैं कौन सा शब्द बनता है। हाँ, तो ख र गो श यानी कि बच्चों हाँ खरगोश।
अब बच्चों पारी है स्वाध्याय की, माने एक्सरसाइज की। तो बच्चों मैं आप सभी से कुछ प्रश्न पूछूंगी और आप सभी को उन प्रश्नों के उत्तर देने होंगे। तो बच्चों क्या आप सभी तैयार हैं? ओके। तो बच्चों प्रश्न है, o ki matra वाले शब्दों को उनके चित्रों से मिलाओ। यानी कि बच्चों हमें क्या करना है? मैच the following. एक तरफ o ki matra वाले कुछ शब्द दिए हुए हैं और दूसरी तरफ उन शब्दों के चित्र। तो हमें क्या करना है? शब्दों को उनके चित्रों से मिलाना है, यानी मैच करना है। तो बच्चों आओ शुरू करें। तो पहला क्या है? कोयल। तो बच्चों कोयल हमें कहाँ दिख रही है? हाँ जी हाँ, तो हमें कोयल दिख रही है ब पे। तो पहले शब्द को ब से मिलाएंगे ऐसे। Very good. अब दूसरा है मोर। तो बच्चों हमें मोर कहाँ दिख रहा है? हाँ स पे। तो दूसरे को स से मिलाएंगे ऐसे। ओके। अब तीसरा है खरगोश। तो बच्चों खरगोश का चित्र हमें कहाँ दिख रहा है? यस, ल पे। तो तीसरे शब्द को ल से मिलाएंगे ऐसे। अब चौथा शब्द है टोकरी। तो हमें टोकरी कहाँ दिख रही है? हाँ अ पे। तो चौथे शब्द को अ से मिलाएंगे ऐसे। हाँ, अब पांचवा शब्द क्या है? डोसा। तो बच्चों हमें डोसा कहाँ दिख रहा है? हाँ, हमें डोसा दिख रहा है क पे। तो डोसे शब्द को क से मिलाएंगे, यानी उसके चित्र से मिलाएंगे ऐसे। ओके। अब बच्चों समय है गृह कार्य की, माने होमवर्क की। तो बच्चों आओ देखते हैं आज आपको क्या होमवर्क मिल रहा है। तो बच्चों आज आपका गृह कार्य है, दिए गए चित्रों को देखकर उनके सही नामों को रेखांकित यानी कि अंडरलाइन करो। तो बच्चों एक तरफ चित्र दिए हुए हैं और दूसरी तरफ उन चित्रों के नाम दिए हुए हैं और दो अलग नाम भी दिए हुए हैं। तो बच्चों उस चित्र का सही नाम क्या है, उस नाम के नीचे आप लोगों को रेखा खींचनी है, यानी कि अंडरलाइन करना है। तो बच्चों यह है आज आपका होमवर्क। तो बच्चों आज हम इस वीडियो के माध्यम से o ki matra तथा o ki matra वाले शब्द सीखे। तो बच्चों मुझे आशा है कि आप सभी को आज का पाठ समझ में आया होगा। तो बच्चों धन्यवाद।